दोस्तों आज में आपके लिए दुनिया की सबसे अजीबों गरीब कार लेकर आया हूँ जिने देखकर आपके होसूट जाएंगे बस आप सभी लोगों से रिक्वेश्टे की वीडियो को लास्त तक जरूर देखना मेट्रेक ट्रक ये ट्रक दिखने में नॉर्मल लगता है पर इसके टायर नॉर्मल से अलग है जो बर्फिली जगों पर या फिर उन जगों पर आराम से चल सकती है जहां कोई नॉर्मल खार नहीं जा पाती ये अपने टायर की वज़े से फिसलन भरी जगों पर भी बिना किसी परेशानी के आराम से चल सकती है हालांकि अगर बर्फ काफी गेरी हो तो ये जरूर उसमें फस जाएगी ये पहले एक पिकप ट्रक हुआ करती थी जिसे इस कार के मालिक ने एक अजीब कार में बदल दिया अगर आप इसके तायर निकाल दो तो ऐसा लगेगा जैसे ये कार हवा में उठ जाएगी जिसके रफतार ज़्यादा तेज तो नहीं है तेकिन इसे देखने के लिए लोगों की धीर जरूर जमा हो जाएगी बेट मोबाइल कार ये व्यक्ति बेटमें मुवी का बहुत बड़ा फेन है और वो चाता था कि उसके पास बेट में वाली कार हो इसी लिए उसने अपनी कार को मोडिफाई करके बेट में कार में बड़ल दिया जिसे बनाने में उसे पांच महीने लग गए हालान की कार के बनकर तयार होने के बाद उसे लोगों भी तरफ से काफी प्रहसंसा मिली यहां तक कि उसने कार के उपपर वेपन्स भी फिट कर दिये ताकि यह और भी रियल लग सके BMW GINA साल 2001 में बनाई गई इस कार की स्कीन फेबरिक से बनाई गई है जो अपना आकार भी बदल सकती है यह अपना आकार कार की स्पीड और बाहर के वातावरन के अनुसार बदलती है यहां तक कि ड्राइवर के पास भी इसका आकार बदलने के लिए कंट्रोल सोते है जिसके फेबरिक स्कीन को पानी से भी कोई नुकसान नहीं होता अगर आप सूपर कार के सोकीन हो तो आपको यह कार जरूर पसंद आने वाली है जिसका गरवाजा उपर की और कुछते हुए देखना काफी खुबसूरत लगता है जो दुनिया में सिर्फ कुछी लोगों के पास है जिसे रेनोल्ड कंपनी ने बनाया है जिसका सफर आप अपनी पूरी लाइफ में कभी नहीं भूल पाओगे दोस्तों मुझे इस वीडियो के लिए आपका सिर्फ एक लाइक चाहिए जिसे देने में आपको सिर्फ एक सेकिन लगेगा और वीडियो के नीचे एक लाल बटने उस पर क्लिक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए वीडियो देखने के लिए दल्यवाद प्ली सब्सक्राइब करना न भूले